अगर आप अपने घर के लिए Solar सिस्टम लगाना चाहते हैं तो वहाँ पर आपको सबसे पहले अपना बजट ही देखना पड़ता है कि आपका बजट उतना है या नहीं। तो यहाँ पर जो हमारी सबसे ज़्यादा कॉस्ट होती है Solar सिस्टम के अंदर वो सोलर पैनल की और सोलर बैटरी की ही होती है। तो आपको मार्केट में ऐसे बहुत ही कम inverter देखने को मिलते हैं जो कि तीन बैटरी के ऊपर वर्क करते हों। चाहे नॉर्मल inverter में भी अगर आप देखेंगे तो बहुत ही कम कंपनियां हैं जो कि तीन बैटरी वाले inverter बनाती है, लेकिन यहाँ पर आपको माइक्रोटेक और लुमिनेंस कंपनी के अंदर तीन बैटरी वाले inverter मिल जाते हैं। नॉर्मल inverter है हालांकि, उन्हें आप सोलर चार्ज कंट्रोलर की मदद से Solar सिस्टम के अंदर लगा सकते हैं। लेकिन अगर आप चाहते हैं कि हम solar inverter ही खरीदें तो ऐसा कोई भी अभी तक inverter नहीं है इंडियन मार्केट के अंदर जो कि तीन बैटरी के ऊपर वर्क करता हो। और अगर आपको ऐसा कोई inverter के बारे में पता है जो कि solar inverter है और तीन बैटरी के ऊपर काम करता है तो वीडियो के कमेंट बॉक्स में कमेंट करके हमें जरूर बताएं ताकि दूसरों को भी इसका पता चले। तो यहाँ पर हम बात करने वाले हैं तीन बैटरी वाले Solar सिस्टम की प्राइसिंग के बारे में। हम यहाँ पर सोलर पैनल की प्राइसिंग के बारे में बात नहीं करेंगे, वो तो हमें पता ही है कि जो पोली है वो पच्चीस से तीस रुपये पर वोट मिलता है, मोनो है यानी कि मोनो परक और हाफ कट के अंदर आता है वो तीस से पैंतीस रुपये पर वोट के हिसाब से मिलता है, और जो बाईफेशियल है वो अप टू चालीस रुपये पर वोट तक आपको मिल जाता है। तो यहाँ पर इसकी कॉस्ट की बात नहीं करेंगे, हम बात करेंगे आपके inverter और सोलर चार्ज कंट्रोलर की कि कौन सा inverter आप लेंगे और कौन सा सोलर चार्ज कंट्रोलर लेंगे तो आपके कितने पैसे में वो पड़ेगा। और यहाँ पर हम तीन बैटरी वाले की ही बात इसलिए कर रहे हैं क्योंकि हर एक बैटरी की जो कॉस्ट होती है काफ़ी ज़्यादा होती है, लगभग पंद्रह हज़ार के करीब एक बैटरी आपको मिलती है। तो दो बैटरी वाला inverter अगर आप लेंगे तो उसमें बैटरी की जो कॉस्ट है वो लगभग अट्ठाईस से तीस हज़ार रुपये हो जाती है। वहीं तीन बैटरी वाले की कॉस्ट लगभग चौवालीस पैंतालीस हज़ार रुपये हो जाती है। तो इसी तरह अगर आप चार बैटरी वाला लेते हैं तो लगभग साठ हज़ार के करीब आपकी बैटरी की कॉस्ट होती है। तो यहाँ पर अगर आप ऐसा inverter ले लेते हैं जिसमें एक बैटरी भी कम लगती है तो आपके लगभग तेरह से चौदह हज़ार रुपये बच सकते हैं, जिसका उपयोग आप सोलर पैनल लेने के लिए कर सकते हैं या सोलर चार्ज कंट्रोलर लेने के लिए कर सकते हैं। तो वहाँ पे आपका बेनिफिट मिल जाता है। क्योंकि मान लीजिए आपको ऐसा inverter चाहिए जिसके ऊपर आपको ज़्यादा बैकअप की तो जरूरत नहीं है, लेकिन लोड आपको ज़्यादा चलाना पड़ता है। सपोज कर लीजिए आपको पैंतीस सौ वी ए के inverter से आपका काम चल जाता है या तीन के वी ए के inverter से काम चल जाता है। इंडियन मार्केट के अंदर जो भी solar inverter हैं वो चार बैटरियों के ही हैं इस कैपेसिटी के साथ में। तो यहाँ पर आपको चार बैटरियाँ लगानी पड़ती है, हालांकि आपको उतना बैकअप की जरूरत नहीं है, लेकिन आपके फिर भी पंद्रह हज़ार रुपये के अराउंड लग जाते हैं। तो ऐसे में आप क्या कर सकते हैं कि आप एक बैटरी की कॉस्ट बचाकर वहाँ पर सोलर चार्ज कंट्रोलर लगा सकते हैं। यहाँ पर सोलर चार्ज कंट्रोलर की जो कॉस्ट रहती है वो पी डब्ल्यू एम पी पी के अंदर अलग-अलग रहेगी। तो यहाँ पर जितना आपका बजट है उसी आधार पर आप खरीद सकते हैं। मार्केट में आपको पी डब्ल्यू टेक्नोलॉजी वाले भी मिलते हैं और एम पी पी टेक्नोलॉजी वाले भी मिलते हैं। तो चलिए पहले हम इनके पैक की बात कर लेते हैं, कौन से inverter के साथ में कौन सा कंट्रोलर लेने पर कितना आपको खर्च करना पड़ेगा।
तो यहाँ पे आपके पास में चॉइस होती है कि आप अलग-अलग किसी भी कंपनी का कंट्रोलर या inverter ले सकते हैं। तो यहाँ पे हम सबसे पहले बात करेंगे iCruze 4500 मॉडल की। सबसे लेटेस्ट टेक्नोलॉजी का और सबसे एडवांस टेक्नोलॉजी ये नॉर्मल inverter है, जिसे आप फ़ोन से कनेक्ट कर सकते हैं और इसकी डिस्प्ले के ऊपर बैटरी का रिमेनिंग टाइम, चार्जिंग टाइम जैसे फीचर भी आपको देखने को मिलते हैं। तो ये आपको मिलता है लगभग बाईस हज़ार रुपये में। और अगर आप इसके ऊपर कंट्रोलर लगाना चाहते हैं पीडब्ल्यूएम टेक्नोलॉजी का, तो लुमिनेंस कंपनी के अंदर ही आता है Luminous साइन छत्तीस पचास सोलर रेट्रोफिट पचास एम्पियर करंट रेटिंग के साथ में ये आता है और इसे आप दो बैटरी और तीन बैटरी पर यूज कर सकते हैं। तो ये iCruze जो है ये तीन बैटरी वाला inverter है। तो आप इसके ऊपर इस कंट्रोलर की मदद से ढाई किलो वोट तक के पैनल लगा सकते हैं। तो जिसको ढाई किलो वोट का solar सिस्टम तैयार करना है उसके लिए बिल्कुल सही inverter और ये कंट्रोलर होने वाला है। ये कंट्रोलर आपको लगभग छः हज़ार रुपये में मिल जाता है, जो कि काफ़ी बजट फ्रेंडली कंट्रोलर है। कंट्रोलर और आपके inverter की जो कॉस्ट रहने वाली है वो अट्ठाईस हज़ार रुपये रहने वाली है। और यहाँ पर अगर हम बैटरी की कॉस्ट माने तो आप बैटरी कितनी भी महंगी या सस्ती ले सकते हैं। यहाँ पर ये नॉर्मल inverter है तो आप इसके ऊपर नॉर्मल बैटरी लगाना चाहते हैं तो यहाँ पर यूटिल कंपनी के अंदर आपको ईकॉम सीरीज़ के अंदर बैटरी मिलती है चौरानवे सौ पचानवे रुपये से लेकर यहाँ पर तीन अलग अलग वैरायटी में देखने को मिलेगी। दो मॉडल यहाँ पर डेढ़ सौ ए एच के है, एक दो सौ ए एच का है। तो यहाँ पर अगर आप बेहतर मंथ की वारंटी वाली लेंगे तो भी बारह हज़ार रुपये में आपको मिल जाती है। और ये आपको तीन बैटरी लगानी है तो ये छत्तीस हज़ार रुपये की बैटरी हो जाएगी। तो टोटल आपका चौंसठ हज़ार रुपये में inverter और बैटरी का सेटअप तैयार हो जाता है। अगर आप जाना चाहते हैं mppt के साथ में तो यहाँ पर छत्तीस वोल्ट के साथ में ईथन कंपनी का आपको कंट्रोलर मिल जाता है लगभग नौ हज़ार रुपये में। तो आपका कंट्रोलर और inverter हो जाता है इकतीस हज़ार रुपये का। लेकिन यहाँ पर इस कंट्रोलर की जो पैनल सपोर्ट करने की कैपेसिटी है वो तीन किलो वोट है, जो कि पी डब्ल्यू एम वाले से ज़्यादा है। तो यहाँ पर आप ज़्यादा पैनल लगा सकते हैं तीन बैटरी के ऊपर। और ये सिस्टम आपको फिर पड़ता है सतासठ हज़ार रुपये में। पहले पी डब्ल्यू में आपको पड़ रहा था चौंसठ हज़ार में, ये पड़ेगा आपको सतासठ हज़ार में। तो तीन हज़ार रुपये अगर आप एक्स्ट्रा इन्वेस्ट करेंगे तो डेफिनेटली आपको इसका फ़ायदा होता है, क्योंकि जो mppt है उसकी वी ओ सी रेंज भी ज़्यादा होती है। तो यहाँ पर iCruze के साथ में अगर आप जाते हैं तो आपका एक चौंसठ हज़ार रुपये में सिस्टम तैयार हो जाता है, एक सतासठ हज़ार रुपये में inverter और बैटरी का। जो पैनल का खर्चा रहता है और स्टैंड वगैरह वायर वगैरह का रहता है वो अलग रहेगा, वो आपको मार्केट में ही पता करना पड़ेगा कि कितना आपका खर्चा आ सकता है, क्योंकि अलग-अलग पैनल के ऊपर अलग-अलग रेट होते हैं। पॉली का अलग होता है, मोनोपर्क का अलग होता है और बाईफेशियल का अलग होता है। तो यहाँ पर उसकी बात हम नहीं करेंगे, यहाँ पर हम सिर्फ inverter बैटरी की बात करेंगे। तो inverter बैटरी आपको इतने रुपए में मिल जाएगी। अगर आप नहीं जाना चाहते हैं iCruze के साथ में, आपको नहीं चाहिए लेटेस्ट फीचर और लेटेस्ट टेक्नोलॉजी, तो आप जा सकते हैं माइक्रोटेक के जंबो सीरीज़ के पैंतीस सौ inverter के साथ में, जो कि तीन बैटरी का ही है। वो इससे थोड़ा सा और सस्ता आपको मिल जाता है, लगभग चौदह हज़ार रुपये में वो आपको मिल जाता है, चौदह से पंद्रह हज़ार रुपये में।
और यहाँ पर उसके ऊपर वही आप कंट्रोलर लगाते हैं तो छः हज़ार रुपये का आपका कंट्रोलर रहेगा। तो टोटल लगभग बीस हज़ार रुपये में आपका inverter और कंट्रोलर रहेगा, छत्तीस हज़ार रुपये की आपकी बैटरी। तो यहाँ पर आपका छप्पन हज़ार रुपये में ये सिस्टम तैयार हो जाता है। तो यहाँ पे आपका ये छप्पन हज़ार रुपये में सिस्टम तैयार हो जाता है। तो आप देख सकते हैं यहाँ पर भी आपके काफ़ी पैसे बच सकते हैं। तो यहाँ पर जो आपके पैसे बच रहे हैं इस inverter के साथ में आप इसे लगा सकते हैं अपने सोलर पैनल को खरीदने में, या फिर आप mppt की तरफ जा सकते हैं जो कि आपको पड़ेगा फिर से लगभग साठ हज़ार रुपये में। तो यहाँ पर भी आपकी बचत हो रही है। अगर आप, अगर आपको सिर्फ लोड ही चलाना है, आपको फीचर से कोई मतलब नहीं है कि आपको तीन बैटरी वाला inverter चाहिए और उसके ऊपर आपको लोड चलाना है सिंपली, तो यहाँ पर आप जा सकते हैं इसके साथ में भी। तो ये जो दो inverter हैं वो मुझे ज़्यादा अच्छे लगे हैं और यही दो inverter जो आपको तीन बैटरी, जो कि तीन बैटरी के साथ में मिलते हैं। हालांकि Luminous कंपनी के अंदर इनकी क्रूज जो पुरानी सीरीज़ है क्रूज, उसके अंदर भी तीन बैटरी का inverter आता है, लेकिन उसकी लोड कैपेसिटी कम है, इसलिए हम उसको इसके अंदर ऐड नहीं कर सकते हैं। आपको लेना है तो इन दोनों inverter में से आप ले सकते हैं, कोई सा भी आप inverter खरीद सकते हैं, दोनों के अपने फ़ायदे हैं। अगर आप iCruze के ऊपर ज़्यादा पैसे देते हैं तो उसमें ज़्यादा फीचर मिलते हैं, अगर आप ज़्यादा पैसे नहीं लगाते हैं तो माइक्रोटेक के जंबो सीरीज़ के inverter के साथ में जा सकते हैं। लेकिन यहाँ पर अगर आप कंपेयर करेंगे इसे चार बैटरी वाले के साथ में तो यहाँ पर 3500 VA का ही inverter आपको मिल जाता है इतने रुपये में। तो यहाँ पर 3500 VA कैपेसिटी वाला ही inverter आपको कॉस्टली पड़ता है, क्योंकि उसके ऊपर आपको फिर से चार बैटरी लगानी पड़ेगी। तो चार बैटरी के अंदर जो आपकी एक बैटरी की जो कॉस्ट रहेगी वो बारह हज़ार रुपये लगभग पड़ती है। तो आप अंदाज़ा लगा सकते हैं कितना कॉस्टली आपको पड़ेगा।
लेकिन अगर आपको नहीं पता कि आपको कितनी बैटरियों की आवश्यकता है, कितना आपका लोड चलता है, ये तो आपको पता है, लेकिन ये नहीं पता कि कितना बैकअप के लिए आपको कितनी बैटरियाँ चाहिए, तो वीडियो के डिस्क्रिप्शन में हमारी वेबसाइट का लिंक दिया गया है। वहाँ से आप हमारी वेबसाइट के ऊपर जाकर यहाँ पर सिंपली आपको लोड भरना है और नीचे बैकअप टाइम भरना है, और जैसे कैलकुलेट पे क्लिक करेंगे आपको अपने inverter का साइज़ और साथ में बैकअप के लिए कितनी बैटरियाँ चाहिए उसका साइज़ मिल जाता है। तो ये एक बार ज़रूर ट्राई करें, इससे आपकी काफ़ी हेल्प हो सकती है। तो ये था तीन बैटरी वाले solar system के बारे में। अगर इसी बारे में अभी भी आपका कोई सवाल या सुझाव हो तो वीडियो कमेंट बॉक्स में कमेंट करें, और अगर आपको वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक करें, शेयर करें, साथ ही हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें। और अगर वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक करें और शेयर करें, साथ ही हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें। सब्सक्राइब करने के साथ साथ बेल आइकन को जरूर दबाएं ताकि इसी प्रकार की वीडियो आपको समय समय पर मिलती रहे। धन्यवाद।